हलो वच्चों आएम पुलकी शर्मा यूर फिजिक्स मेंटर आज हम चैप्टर फर्स्ट जिसका नाम है वाट इस फिजिक्स उसके बारे में चर्चा करेंगे लास्ट लेक्चर में हमने बेसिक मैथेमेटिकर से फॉर्मुले डिफेंशिशन का पार्ट इंट्रिशन का में नीट के पेपर में कोई भी कोशन नहीं आता पर हमें इससे इतनी जानकारी मिल जाएगी कि फिजिक्स क्या है फिजिक्स कैसे पढ़नी है और उसका पार्ट क्या-क्या हमारा इलेवंत में और कुछ पार्ट हमारा प्लेस्टू का बीच में इंक्लूड़ेड है तो काम पूरे संसार के अंदर या पूरे ब्रमान के अंदर जिन भी चीजेओ को हम करते हैं हम देखते हैं हम चूते हैं पता लगता है यह घरम है यह थंड़ किया है तो हमारा यह knowledge क्या है यह organized knowledge है मतलब हमने इस चीज़ को क्या organized किया तो science की जो definition होगी starting की हम उसको यही बात करेंगे science में तो हम बोलेंगे it is organized knowledge about the natural phenomena which is obtained by observations experiment and accurate reasoning अब एक चीज़ बताईए किसी भी चीज़ को अगर आप देखते हो या उस चीज़ को आप सूंगते हो या कुछ भी sense करते हो हम उसको क्या बोलते हैं हम बोलते हैं यह राजू को हमने देखा था या किसी और बात की करते हो आप चाहे को पकड़ते हो आप बोलतो चाहे गरम है तो ठंडी होने दो तो आपको उस चीज़ का अंदाजा हो जाता है कि चीज़ गरम है यह तो यह कैसे बता लगता है कुछ आपने चीजे देखी है अब्जर्व करी है या उसको आपने एक्सपेरिमेंट कर गए आपने गरम चाहे पी लिए आपकी जीब जलगी तो आपके एक रिजनी निकाल देते हो हां भी ठीक दो मिनिट बाद यह ठंडी हो जाएगी और पीना स् देखी है और यह चीज पे एक्सपेरिमेंट करना स्ट करते हैं क्लियर है अब कई तीन ब्रांचे-बंटी गई हैं जिसकी फर्स ब्रांच हम बोलते हैं physics की बात करते हैं और सैकिंड बोलते हैं chemistry और थर्ड बोलते हैं biology इसको बोलते हैं बहतीजान अरसायन विज्यान इसके पार्ट रहेगा वो यह पार्ट सबसे basically और सबसे important रहेगा ध्यान रखेएगा कि study जो करेंगे हम नीट की द्रस्टी से करेंगे और नीट को मद्यनेजर रखते हुए करेंगे ताकि किसी फरकार की कोई परिशानी और दुविदा ना आए अगर आपने इस चप्टरों को इस starting वाले चप्टरों को आराम से कर लिया तो अगर आले चप्टरों में दिक्कत नहीं आने वाली किसी परकार की कोई परिशानी नहीं आएगी तो start करते हैं हमारा what is physics, physics क्या होती है तो इसको बिल्कुल basically शब्दों में बता दिये तो हमारे जो आसपास का जो हमारा word है, physical word इसका नाम दिया है उस word के अंदर हम जो भी चीज़े देखते हैं, जो भी चीज़े observe करते हैं, उस चीज़े को हम low बना देते हैं तो low ऐसी बन जाता है, तो low ऐसी नहीं बनता, low के लिए बहुत step follow करने पते हैं, बहुत का मतलब 5-6 step होते हैं, उनको follow करना पड़ता है, उसके बाद वो low बनता है जैसे आपने बोला कि किसी पथर को उपर से नीचे फैंकते हैं, और एक इंसान है उसको भी नीचे फैंकते हैं, तो हमने क्या बहुत बोल बहुत दूर तक जाती है, वहां पे हम low की मोटी बो ले ले रेते हैं, उसको लुड़काते हैं, वो थोड़ी दूर जाके रुख ज निए करने के लिक चीज़ वहां जाकर क्यों रुग देई तो हमने क्या किया उन चीज़ों को observe किया अब उन चीजों को observe करने के बाद उनको apply करेंगे उस पे क्या हमारा कुछ experiment apply करेंगे कि Yap जो ball हलकी वाली वो शायद आगे चली है, जो कम भारी ज्यादा भारी वाली चीज थी, वो कम दूर तक चली है, तो शायद हमारा बारा और बारी और कम में कुछ फरक हो सकता है, तो शायद आपने वो चीज पकड़ ली, क्लियर है बात, तो साइंस और फिजिक्स में हमने क्या बात करी, कि साइंस में हम और्गनाइज नौलिज की बात करते हैं, फिजिक्स में जो हम नेचर की बात करते हैं, पूरे नेचर से जो हम लोग उठाते हैं, वो क्या है, फिजिक्स है, और हमारे ब्रहमांड में क्या हमार physics में इतने ज्यादा laws हैं जिसको आप 11-12 में बढ़िया तरीके से पढ़ लोगे बहुत ज्यादा नहीं जितने आपको sufficient है उतना पढ़ाया जाएगा और आपको उस चीज में physics पूरी cover हो जाएगी definition पढ़ना start करते हैं physics is the branch of science that deals with the study of basic laws of nature their natural phenomena अब बात करते हैं motion की first part की बात करते हैं हमारा जो इसका example का अब देखो motion क्या होता है अब हिंदी में बात करेंगे तो क्या बोलेंगे गती की बात कर रहे हैं सर हम जानते हैं हमारी बाइक की गती बहुत तेज है हम बाग रहे हैं हमारी गती बहुत तेज है तो हमने क्या बोला किसी भी गती की बात कर रहे हैं वो मोशन की बात करते हैं अगर दो बाइक आसपास निकलने स्टार्ट हो जाएंगे एक बाई तेज चल रहा है उसको relative velocity वो आगे का पार्ट है पर बात करेंगे मैं बोल रहा हूँ ना आपकी जिन्दगी में आसपास की होने वाली जो भी गटनाए है ना हम 11 वारे में सब सलटा देंगे बस शर्त यह है कि साथ बनाए रखे काम बना स्टार्ट हो जाएगा और इस lecture के बाद क्या जितने भी lecture होंगे उसके बाद जो भी topic हम cover करेंगे उसमें किसी परगार की neat के questions में कोई परिशानी नहीं आएगी और ना ही 11 12 के concept में परिशानी आएगी क्लियर है सेकिंड बात करते हैं हम energy की हां सर हम energy की बात बिल्कूल करके आते हैं अगर हम इसको देसी बाश्या में लोकल लेंगवें समझे तो हम बोलते हैं जब हम बहुत ज़्यादा cricket खेल लेते हैं जैसे माल लो संडे का दिन है सु हम ने क्या बोला हमारी energy आप ऐसे बोलते हैं आप खेलनी की शर्दा नहीं आप तो energy खतम होगी ठीक है फिर हम क्या करते हैं कुछ खाते पीते हैं फिर हमें energy आती है तो energy की बात करते हैं वह उर्जा है वह हमारे local language की बात कर ली अगर हम physics पे बात करें तो हम kinetic energy potential energy both energy sound energy बोत ह है पर हम basically जो चर्चा करेंगे kinetic और potential की बात करनी start करेंगे उसी तरह से क्या है थर्ड है current electricity अब बात सुनो हमारे घरों में बिजली तो आती है बिल्कुल आती है तो हमने क्या बोला इसको बोलेंगे विदुद्धारा क्या बोलेंगे विदुद्धारा तो आप तो अभी त हम जानते हैं कि तारवारों में हमारे जो electrons का flow होता है उसको विदुद्धारा बोलते हैं उसी तरह क्या होता है radiation की बात करते हैं तो यह चीज़े जो आ रही है यह तो अभी बहुत थीन चार हमने एक एक एक्जमपल नहीं है इसके बहुत एक्जमपल हो सकते हैं और बहुत लता है प्जिक के लिए हमने कुछ जिसीन को बनाने की मरने की हमने बाते करी है वह बन जाता है कैसे आटर रहा है तो यह तो यह बने आप यृज यह इसके लिए हम ने क्या किता है और से क encoursetti औके कि अटांड ऑने व्रू उसके कुछ methods होते हैं जैसे हम किसी भी मैस में बात करें तो हम मैस में किसी पर्मय को प्रूव करते हैं तो उसके कुछ methods होते हैं उसको follow करना पड़ता है फिर काम बना माना एक्स बराबर में 0 तो करना पड़ता है ना मानना तो पड़ता है ना आओ जरा हमने क्या बोला सबसे पहले हम क्या करते हैं observation करते हैं उसका अवलोकन करते हैं अब माल लो class में बैठे हो आप observe कर रहे हो कि हाँ ये बात सही बात बोल रहा है या उसको आपने observe किया या class पर कोई teacher बच्चे को खड़ा करता है इसका answer बता तो आप उसके बात को बहुत ध्यान से सुनते हो हाँ इसने सही answer दिया उसको आप क्या कर लेते हो और आपको खड़ा करते तो आप उसको बोल देते हो आपने क्या किया observe कि फिर आप उसको बोल दिया सेकिंड बात क्या करते हैं controlled experiment अब वही बात अगर आप से पूछली जाए कि आप बोर्ट पर आके बता तो शायद आप पांच में भूल जाओ उसको क्योंकि वह स्टाटी में ताया याद रहा था तो हमने क्या पहले इसको observe किया काफी देर तक observe किया उसके बाद हमने इस पर experiment किया कि बात सही है या गलत है इसको बोलते है नियंत्रित प्रयोग आ जाओ अब कि जिंदगी में मतलब यह हो और दूसरी चीज का मास बढ़ा दिया तो हमने क्या बोला उसकी क्वांटिटेटिव रिजनिंग करी हमने मतात्मक तर्क दिये कि हां भारी चीज थी तो कम दूर तक गई है छोटी चीज थी जहां दूर तक गई इसका कम मास था उसके बाद क्या होता है चलो आपने यह तीनो कावर में में ठीक है अगर मैं बोला कि 4 सीदा सीदा किसा पर कर रहा है कुम अबionar मेरे साथ इंसान जो 200 के लों का ए walls सेंगा नॉर्मल साधल सी बात है मेरे को जदा effect पढ़ेगा क्योंकि मेरा mass करेंगे बहुत कम है तो हमने क्या बोला कि धक्का है हमारा दख्का पढ़ेंगे एक बाद में हमारे धक्क्ये जो लगेंगे वह देख लेंगे आव ज़रा mass को क्या पढ़ेंगे द्रवयमान अभी सर्फ चर्चा हमारे बिल्कुल घर चर्चा होनी चाहिए ताकि हमें समझाना स्टार्ट हो जाए यह याद करने का अशक्ता नहीं है यह सिर्फ समझने की आशक्ता है ठीक है जैसे हमें दक्का लगाया हम पे हमारा दरवमान जदा था तो हम कम ही ले और वैसी अगर फिर्फ खड़ा लए और आहीं जहीं है गलत बोल रहें मेज्सका प्रूव कर सकता हूं अगर उसने प्रूव कर दी मतलब कहने का मतलब उसने 1 परोव कर दिए तो वो सर्फानी हो जाएगा और और इसका हो इसका क्या मतलबाद उसकाาม कर यह नहीं कि बालत है वह अग तो क्या होता है हम भी verify होगे और नहीं होता तो काम खतम हो जाता है तो यह हमारे 5 step थे किसके observation के control experiment के quantitative reasoning के mathematical modeling के और verification से इससे हमारा एक किसी भी कोई scientific matter बनाना करता है या किसी भी rule की बात करते हैं उसको हम बना सकते हैं तो बनाईए रूल आप आपके लिए nature में आपका नाम बनाईए और काम बना स्टार्ट हो जाएगा आईए जी two basic quists in physics first है unification अब देखिए मैंने आपको क्या बोला था कि हम इतने लो लिख सकते हैं कि हमारा पूरा दो तीन चार बोड बर जाएंगे मैं तो दो बोला था तीन चार और एड कर दिए मतलब बोट बर जाएंगे अब एक बताईए आपको मैं बोलूं कि बेटा आप दस चीजों का सिर्फ एक लो बनाओ तो आप बोलो कि सर क्या जिंदगी है बहुत ही बड़ी हो जाएगा तो वैसी में बोला हूँ एक लाख लोज एक लाख फिनोमीनाज के आप एक लोग बना दो आप लोगे सर जिंदगी में तंदुरुस्ति आगी अब मैंने क्या बोला कि यूनिफिकेशन का मतलब क्या एक ही करन कर दिया मतलब हमने क्या बोला बहुत सारे लॉज को हमने कठा कर मतलब क्या हो गया फिनोमीनाज को कठा करने का मतलब क्या हो गया लॉज नहीं फिनोमीनाज बोलेंगे हमने बोला कि सर कोई बॉल उपर से निचे गिर रही है कोई इंसान उपर से निचे गिर रहा है कोई पैन उपर से निचे गिर रहा हमने इसका एक लोग बना दिया हमने हमारा घर बनाना है और पानी उसकोने में डालना है तो हम क्या करेंगे ड़लान ऐसे रखेंगे क्लियर बात तो आपको एक लो समझ आ गया कि जो ड्हलान है ऊपर से नीचे की और पानी का फ्लो रहता है आपको किसी डिरेक्शन के अश्रक्ता नहीं पड़ेगी आप बोलोगे डाल थोड़ी उपर रख दे डाल मतलब इस साइड रख दे पानी साइड जाना चाहिए हमारा चैंबर उस साइड तो आपने क्या किया तीन-चार लोग को तीन-चार फिनोमेना को मिला के एक लोग बनाती है तो यूनिफिकेशन का मतलब यही होता है चीजों को अब प्रफिनोमेना का एक लाख ही अबना दिया वह जस्टिफाई हो पाएगा क्या नहीं हो पाएगा कैसे पाएगा आप कुछ सचिए मैंने बोल दिया की ग्रेविटेशन का बंदे का अलग बनाओ पत्थर का अलग मनाओ किसी और का अलग बनाओ आप तो फॉर में रह कुछ कॉंसेट्स समझेंगे और कुछ लोग से हम क्या करेंगे काम करना स्टाट कर देंगे तो वही क्या है यूनिफिकेशन क्लियर है कोई चर्शा में दिक्कत नहीं है चलो एक्जम्पल चेक करते हैं जी पहला इसका एक्जम्पल क्या बोला है न्यूटन जी थे जो हमार न्यूटन लॉफ क्या था ग्रविटेशन एपल वाला याद आ गया होगा एपल का फोन नी दे एपल सेव वाला अच्छा कैन वी यूज तो डिस्क्राइब दा मोशन आप फॉलिंग तुवर्स दा अर्थ हमने क्या बोला कि जो अर्थ का अर्थ के ऊपर से कोई चीज गिर नाम मॉश्य ढाईट मूफ यह मूंट डारओं अर्थ की लिप विज क्या लगता है उनकी पीछ में क्या लगता है लगता है जिसकंट वो चक्कल लगाता है तो अगर मालन लो हम प्लैने सब्सक्राइब नाम देखके काम खतम कड़क क्लियर है बात समझ के अगला देखते हैं अगला बोलते हैं रिदक्शनिजम रिदक्शनिजम क्या होता है जैसे मान लो आपको एक बड़ा लो दिया बिगलो बिग शो नहीं बिगलो हमने क्या बोला इस बिगलो के लिए और और इसको अजीब सा लगता है चलो कुछो लिखते हैं मालो कि हमने बोला कि बहुत बड़ा कॉंसेप्ट है उन्स को समयने के लिए हम छोड़ी चीजों की बात करनी पड़ेगी जैसे मोने बोला कि आप किसी टेलिविजन की बात करो या आप किसी फोन की बात करो तो आपने फोन के अंदर क्या क्या चीजे हैं उसको खोल के देख लोगे हां सर एक बैटरी होती है कुछ चार्जर के लिए जैक लगा होता है स्पीकर साउंड के लिए स्पीकर लगा होता है वालिम कम जाना क करने के लिए बटन लगे होते हैं तो आपने इसको पूरा खोल दिया आपने छोटे-टे माइक्रो उसकी पार्टिकल्स देख लिए देख लिए और उसको आपको जोड़के एक मैक्रोस्कॉपी मतला बड़ी चीज बना दी अगर फिजिक्स में आएंगे तो हम किसकी बात करे हम जर्नेटर की बात करेंगे जर्नेटर तो पड़ा हुआ है तो हमने क्या बोला जर्नेटर में हम पहले देखते हैं सर मेंगनेट्स लगी होते हैं दूसरी अगर बात करेंगे हमने बोला सर आर्मेचर कॉइल होती है थर्ड अगर हम आर्मेचर कोईल मैगनेट्स की बात करी और हम बुलेंगे सर स्लिप रिंग्स की बात करो ठीक है यह लगी होती है इसके कारण क्या होता है हमें पता लग जाता है कि अब जैसे ही चर्चा करते हैं तो यह तीने चीज़े कि इसको प्रिप लेते हैं अब बार से देखें में चलना पता पता है तो इसके बाएं पढ़ते हैं अनदर अटेंप्ट made in physics is to explain a macroscopic मतलब इसको बोलते है स्थूल system in terms of its microscopic मतलब हमने क्या किया उसकी छोट छोटे particle देख लिए मत्चीजे देख लिए constitutes example क्या हो गया generator हो गया thermodynamics इसके बारे में थोड़ा से जाचर्चा नहीं करेंगे उसका reason क्या है thermodynamics है उसके बारे में है पूरा एक चेप्टर है उसकी बात हम पूरी करेंगे चलो थोड़ा बता देते हैं हाँ कि अब देखो thermodynamics में क्या होता है कि हम हीट की सारी बाते कर देते हैं गुपत उश्मा की खर्चा करेंगे उसके बात करेंगे तो यह में हमारी चार फंडामेंटल लो वैसे दो बहुत हैं पर fundamental laws की बात करेंगे, जो हमारी चर्चाओं को बहुत आसान करेंगे, उसके बारे में बात करेंगे, सबसे पहला है gravitational force, अच्छा, इस से पहले हम आपको बता जेते हैं, force के बारे इंजानकरी बता जेते हैं, यह आपके, यह वाला force है, यह आप 11th class में ही पढ़ लेंगे, और इस force को आप पढ़ेंगे, plus two class में, इन दोनों को भी क्या पढ़ेंगे, plus two class में, मैंने starting में बोल जेता है, कुछ पार्ट इसका, plus two की भी चर्चा में आएगा, clear है बात, चलो, gravitational force क्या होता है, अगर माल लो, किसी भी दो masses की बात कर रहे हो, माल लो, m1 और m2 की बात कर रहे ह तो उन masses के बीच में लगने वाला जो force होता है, उसको हम क्या बोलते है, gravitational force बोलते है, आइए जरा पढ़ना start करते है, gravitational force क्या होता है, आइए, it is the force of mutual attraction between two bodies, virtue of their masses, हम मैंने क्या बोला था, दो masses ले लिए, m1, m2, उन दोनों के बीच में लगने वाला जो force होगा, उसको क्या बोलेंगे, हम, gravitational force बोलेंगे, अच्छा, कुछ properties पढ़ते हैं, बापिस बोलेंगे, चर्चा का विश्य है, थोड़ा बाचर्चा करेंगे, उसके बाद ज्यादा लंबा लेक्चर नहीं रहता है, यह इतना होता है कि आपको physics में क्या क्या चीज़े पढ़नी है, और क्या च range force, मतलब, लंबी-लंबी दूरियों पर लग जाता है, अब खुद चेक करिए हैं, आप कोई भी पत्थर को उपर फैंगते हैं, और हम कहां धरती पर हैं, इतना पत्थर उपर से नीचे आया जाता है, तो वो क्या है, लोंग range force की बात करता है, और बहुत long range की बात करेंगे product of their masses of two bodies, अगर हम बात करेंगे, F बराबर में क्या लिखेंगे, GM1, M2 upon में R square, ठीक है, सर ये capital G किसको बता रहा है, सर gravitational constant को बता रहा है, सर हमें पता है, हम पढ़के आचुके हैं इस चीजों को, clear है 9th class में, M1 किसको बता रहा है, सर mass को बता रहा है, M2 किसको बता रहा है, सर mass, second mass को बता रहा है, जो दोनों के बीच में है, और R क्या होता रहा है, उन दोनों के बीच में, distance को बता रहा है, वैसे तो इतनी चर्चा बताने की आफशकता नहीं है, पर फिर भी थोड़ा सा आपको लिख दिया formula, तो हम बता ही देते हैं, ये चीज है, इन दोनों के ब change force होता है, समझागी, example check करते हैं, all bodies fall, मतलब गिरना, because of the gravitational force of attraction, exerted on them, there by the earth, मतलब हमारे कोई भी दो bodies के बीच में, जो force लगता है, exerted करता है, वो force, वो attraction का force क्या होता है, ग्रेविटेशन force ही होता है, ये तो चर्चा बहुत ही असान चर्चा है, second बात करेंगे, electromagnetic force, अब हमने सर मासिल्स की बात कर ली, तो charge को कि छोड़ेंगे, charge मतलब आवेश, आवेश क्या होते हैं, positive और negative की बात करता है, अब दो charge आपने जरूर पड़े होंगे, positive light charges repel to each other, म सर ये तो बाते पड़ी हुई है, या पड़ी नहीं, हाँ जी, पड़ी हुई है, आउ तो फिर बताते हैं, अपिस, देखो, यह आपस में क्या करते हैं, यह करते हैं, attract, kij करते हैं, हमें किसी ने attract करता है, किसी ने attract करता है, देखते ही हो थे हुई है, तो हमने क्या बोला, कि जो same charges होते है, वो हकस में क्या करते हैं, और unlike charges करते हैं attract करते हैं अच्छा यह बाते चलो छोड़ो चर्चाएं जो करनी है वो करते हैं आओ हटाओ जरा बताना जरूरी था the force acting between two electric charges विदूत आवेश at rest is called electromagnetic force properties check करते हैं electromagnetic force may be attractive और repulsive बता चुके हैं प्लेस प्लेस क्या करेगा रिपल करेगा माइनस माइनस क्या करेगा रिपल करेगा और ऑर अगला है strong nuclear force अब चर्चा है वापिस बता रहे हैं ज़्यदा डेप्थ में जाएंगे छोटी चर्चा हैं छोटी में खतम करते हैं इसको बोलते हैं strong attractive force which binds together the protons and neutrons in nucleus अब देखिए nucleus के अंदर होता क्या है sir proton और neutron ठीक है बता के बना के दिखाएं क्या लो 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 अब मैंने क्या बोला कि ऐसा थोड़ी है nucleus अंदर दो ही proton और neutron की बात करते हो बहुत सारे proton बहुत है neutron की बात करते हैं अब क्या होता है proton proton के अंदर repulsion होना संभाव संभावित है क्योंकि प्लेस प्लेस की बात कर रहा है पर जो हमारा यह जो होता है strong nuclear force होता है यह उसको क्या करता है bind करके रखता है साब साब लिखा हुआ है binds together जोड़के रखता है तो क्या बोलेंगे प्रपरटीज में इस दा स्ट्रोंगेस इंट्रेक्शन नॉन इन नेचर सबसे तगड़ा हमारी वाश्य में सबसे तगड़ा ठीक है आओ जरा इट इस शौर्ट रेंज फोर्स अगर इसका अगर देखा जाए जोड़िक्त बीच में लिखा हुआ है इस के बीच पर काम करता है उस नुकलिस के अंदर इतना तगड़ा फोर्स लगाता है वो प्रोटव अपनी मनमानी करा है सकता आउजरा इस चार्ज इंडिपेंडेंट फोर्स इद्यान अखना इस्टा डाल लेना जिस पर निव्टरॉन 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 बॉटरॉन और प्रोटॉन प्रोटॉन के बीच की बात करता है एक्जाम्पल नुकलियर फोर्स बाइंड तुगैदर दा प्रोटॉन में थोड़ा सा पाट पड़ोगे इसका इडिजा फोर्स अपीर्स आउनली बिट्विन अलिमेंट्री पार्टिकर्स मतलब न्यूटरॉन की बात कर रहा है इन्वाल्ड इन नुकलियर प्रोसेस सच ऐस बीटा डीके अल्फा बीटा गामा जानते है तो हम रेड प्रोस होता है तो यह आपका था छोटा सा एक पार्ट फिजिकल वर्ड का शायद चर्चायं कलियर होई होंगी कि नॉट्स इसके नहीं बनाएंगे इसका कुछ बनाने की अवशक्ता नहीं है नहीं तो हमारा जितने वी चेप्टर का लेक्च्छर का पार्ट होता है उसके ह लिखने के अवश्यक्ता नहीं रहेगी और नाकाम की है आपको सिर्फ याद रखना है यह हो सकती है साइन्स फिजिक्स क्या होता है अगर कोई पूछ ले तो बेस्ती तो ना हो बता तो है मैं भी हाँ और बनते हैं किसी भी एक्सपेरियों को कैसे बनाते हैं यह बात पता होत है क्लियर है फिजिक्स मुश्किल नहीं है हमारा फोबिया है उसको हम हटा देंगे और तकड़े तरीके से करेंगे तो आज के लिए इतना ही थैंक यू वरी मच